भारतीय जनता पार्टी के लीडर और सेंट्रल मिनिस्टर Nitin Gadkari ने भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रोग्राम में कहा कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में सिर्फ दो परिवारों की हुकूमत चल रही है। Nitin Gadkari ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के लोगों से अपील की कि वो KCR और चंद्रबाबू नायडू से बच के रहें।
Nitin Gadkari ने कहा कि दोनों राज्यों तेलंगाना और आंध्रा में दोनों दलों के मुख्यमंत्री राज्य के हितों की बातों को छोड़कर केवल अपने परिवार का भला कर रहे हैं। Nitin Gadkari ने दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों पर आरोप लगाते हुए कहा कि चंद्रबाबू नायडू और के चंद्रशेखर राव राजकोष का दुरुपयोग कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari ने तेलुगुदेशम पार्टी और तेलंगाना राष्ट्र समिति से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लोगों को सावधान रहने के लिए कहा है। Nitin Gadkari ने बताया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आंध्र प्रदेश के पोलावरम के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। ठीक उसी प्रकार तेलंगाना की कालेश्वरम परियोजना के लिए भी बड़े पैमाने पर भारत सरकार मदद कर रही है। इस सब के बावजूद आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मुख्यमंत्री राजनीतिक फायदे के लिए मोदी की सरकार पर कीचड़ उछाल रहे हैं और केंद्र सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। Nitin Gadkari ने कहा कि भारत सरकार की ये मंशा है कि कृष्णा और पेन्ना नदियों को जोड़कर आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु के दूर दराज गांवों तक पानी पहुंचाया जाए। ये पूर्व दिवंगत प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का सपना था और उनके इस सपने को मोदी सरकार पूरा करने के लिए पाबंद अहद है।